नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Motorcraze में। Grand i10 Nios का 2023 का लेटेस्ट अपडेटेड मॉडल आप अभी ये देख रहे हैं। गाड़ी के अंदर काफ़ी सारे बदलाव यहाँ पर किए गए हैं, फीचर्स भी काफ़ी सारे इंक्लूड यहाँ पर किए गए हैं। क्या फीचर्स है, गाड़ी की प्राइसिंग यहाँ पर क्या रखी गई है, उनके बारे में हम यहाँ पर भी बात कर लेते हैं। की अगर आप देखेंगे तो ये कुछ की आपको मिलती है, जो टिपिकल की आती थी उसी तरह की की आपको इसमें मिलेगी। की में क्या है, लॉक अनलॉक के बटन से और बूट ओपन करने का भी बटन है। बाकी पीछे Hyundai की ब्रांडिंग आपको मिलेगी। बाकी बैक प्रोफाइल आप गाड़ी का देखिए, बैक की तरफ से तो काफ़ी ज़्यादा शानदार लग रही है। सामने का प्रोफाइल भी अगर आप गाड़ी का देखेंगे तो सामने की तरफ से भी काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर चेंजेस इसमें किए गए हैं। सामने का प्रोफाइल आप देखिए काफ़ी ज़्यादा शानदार लग रही है पहले के मुकाबले। सामने की तरफ आपको इसमें क्या मिलता है, यहाँ पर आप देखिए प्रोजेक्टर में लाइट्स है आपके पास में ऊपर की तरफ, जो डी आर एल्स इसमें दिए गए हैं वो भी आपको यहाँ पर मिलते हैं। रोड प्रेजेंस के मामले में ये काफ़ी ज़्यादा शानदार लगेंगे। कम्प्लीटली एक ब्लैक पियानो ट्रीटमेंट आपको यहाँ पर दी गई है। लोगो जो है आपको ये यहाँ पर मिलता है, थोड़ा सा क्रोम में नहीं है, सिल्वर फिनिश के अंदर दिया गया है, जो कि मतलब सही लग रहा है। गाड़ी एक तरीके से रोड प्रेजेंस के मामले में पहले भी काफ़ी ज़्यादा शानदार लगती थी और अभी अगर आप गाड़ी का डिज़ाइन देखेंगे ना तो थोड़ा सा एरोडायनेमिकली गाड़ी का डिज़ाइन आपको यहाँ पर देखने के लिए मिलेगा। बाकी साइड का प्रोफाइल अगर आप देखते हैं तो ये कुछ इसका साइड का प्रोफाइल है कम्प्लीटली। साइड की तरफ से इसके जो अलॉय व्हील्स है उसमें यहाँ पर अभी चेंजेस किए गए हैं, डायमंड कट में है और शानदार ये लग रही है काफ़ी ज़्यादा। पंद्रह इंच के व्हील्स आपको इसमें दिए गए हैं, पंद्रह इंच के डायमंड कट में अलॉय व्हील्स से मल्टी स्पोक में आते हैं, शानदार लगते हैं साइड की तरफ से भी देखने पर। साइड से ये कुछ कम्प्लीटली चेंज आपको गाड़ी के अंदर देखने के लिए मिलेगा। सेफ्टी फीचर्स की भी अगर हम इसमें बात करें ना, फर्स्ट इन सेगमेंट गाड़ी है grand i10 Nios, जिसमें आपको छः एयरबैग्स ऑफर करी गई है। A B S, E B D, vehicle stability management control, hill assist control, traction control और टोटल छः एयरबैग्स तो आती ही है। और इमरजेंसी स्टॉप सिग्नल का भी जो फंक्शन आता है वो भी आपको इसके अंदर मिलेगा। बाकी बैक से भी देखिए, बैक से तो काफ़ी ज़्यादा ये यहाँ पर शानदार लग रही है। जो इसके ये जो कनेक्टेड लाइट्स दी गई है ना, सबसे पहले ये जो कनेक्टेड लाइट्स का सिस्टम हमने क्रेटा में देखा था, उसके बाद में जो वेन्यू आई थी फेसलिफ्ट में उसके अंदर आपको ये देखने के मिला था। और अभी grand i10 Nios के अंदर भी ये कनेक्टेड लाइट्स का फंक्शन यहाँ पर दिया हुआ है, जो मतलब सही लगता है। बाकी क्रिस्टल इफेक्ट में कनेक्टेड लाइट्स से आपको जो रिवर्स कैमरा मिलता है वो यहाँ पर मिलेगा। नियोस की ब्रांडिंग है, पीछे दो पार्किंग सेंसर्स आपको मिलते हैं। ग्राउंड क्लियरेंस भी काफ़ी अच्छा आपको grand i10 पहले भी ऑफर करा करती थी। वाइपर, वॉशर, डिफॉगर आपको सब कुछ यहाँ पर मिल जाएगा। अभी अगर हम इसमें बूट खोल के देखें तो बूट स्पेस के मामले में भी काफ़ी अच्छी यहाँ पर दी गई है। सी एन जी का भी ऑप्शन आपको मिलेगा, सी एन जी वेरिएंट भी आता है। पार्शल ट्रे है आपके पास में, कम्प्लीटली लेदरेट में अपॉल्स्ट्री दी गई है अंदर की तरफ। अगर हम इसमें अंदर की तरफ देखें तो स्पेयर व्हील, टूल किट वगैरह सब कुछ आपको यहाँ पर मिल जाएगी। आइए इसे क्लोज करते हैं। और जो ये टेल लाइट्स का डिज़ाइन है ना, ये गाड़ी को काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर अभी इन्हेंस कर रहा है लुक्स के मामले में। ऊपर की तरफ आपके पास में शार्क फिन है, रूफ रेल से ब्लैक फिनिश के अंदर और क्रोम में डोर हैंडल्स आपको मिलेंगे। पीछे के व्हील्स में ड्रम ब्रेक्स है ऑफकोर्स, और सामने जो कुछ आपको डिस्क ब्रेक्स यहाँ पर ऑफर करे गए हैं। आइए पीछे का डोर अभी खोल कर देखते हैं। पीछे के डोर के ऊपर कैसा कुछ डिज़ाइन है, ये कुछ डोल टोन में डिज़ाइन आपको मिलेगा।
सिल्वर फिनिश में डोर हैंडल से यहाँ पर थोड़ी बहुत स्पेस आपको मिलती है। स्पीकर्स का सिस्टम है। बाकी सीट्स आप देखिए, एडजस्टेबल हेडरेस्ट है आपके पास में, आर्मरेस्ट नहीं आएगा इसमें, पहले भी नहीं आता था। अंदर बैठते हैं और स्पेस के मामले में ग्रैंड आई टेन काफ़ी अच्छी मतलब यहाँ पर फील होती है। जो सिटिंग कंफर्ट है गाड़ी का वो काफ़ी अच्छा है। पीछे के जो पैसेंजर्स हैं उनके लिए एसी के वेंट्स है, ट्वेल्व का चार्जिंग पोर्ट आपको यहाँ पर मिल जाएगा। बाकी पीछे पार्सल ट्रे वगैरह है। ऊपर की तरफ जो है ना ग्रैब हैंडल्स है आपके पास में, ऊपर लाइट्स के रिलेटेड सभी कंट्रोल्स है। और सामने का व्यू अगर आप देखना चाहें तो ये कुछ है पूरा फ्रंट व्यू, कुछ ऐसा आपको मिलता है। काफ़ी सारे बदलाव भी आपको अभी सामने की तरफ यहाँ पर देखने के लिए मिलते हैं। आइए अभी ना हम सामने की तरफ चलते हैं। कीलेस एंट्री है आपके पास में ड्राइवर साइड डोर के ऊपर। मिरर्स का फंक्शंस अगर आप देखेंगे तो ये कुछ इलेक्ट्रॉनिकली फोल्डेबल ओवर बी से एलईडी टर्न इंडिकेटर्स के साथ है। लॉक अनलॉक करने पर ये फोल्ड भी होते रहते हैं। आइए ड्राइवर साइड डोर इसका खोल कर देखते हैं। डैशबोर्ड का डिज़ाइन आप देखिए, ये कुछ पूरा डैशबोर्ड का डिज़ाइन आपको यहाँ पर देखने के लिए मिलेगा। वही ड्राइवर साइड डोर के ऊपर आपको क्या कंट्रोल्स मिलेंगे, यहाँ पर आप देखिए मिरर्स को फोल्ड करने के सभी कंट्रोल्स है। मिरर्स को फोल्ड कर सकते हो, लॉक अनलॉक कर सकते हो। One touch up down window है आपके पास में, शायद सिर्फ डाउन है, अप नहीं होगा ये, आ, सिर्फ डाउन विंडो आपको मिलेगी। आइए अंदर बैठते हैं और गाड़ी को स्टार्ट कर लेते हैं। स्टार्ट स्टॉप का जो बटन है आपको यहाँ पर मिलेगा। स्टेबिलिटी कंट्रोल का बटन है। हेडलाइट्स की जो लेवल होती है ऊपर या नीचे आप यहाँ से कर सकते हैं। बाकी नीचे ये कुछ पेडल्स है और एम्बिएंट लाइटिंग भी गाड़ी के अंदर आपको यहाँ पर दी गई है। तो जब भी आप गाड़ी के अंदर बैठेंगे कुछ ऐसी पोजीशन पर आप बैठते हैं, बोनेट आपको नहीं दिखेगा, लेकिन डैशबोर्ड की जो विजिबिलिटी है गाड़ी के सामने की वो काफ़ी अच्छी लेवल की आपको मिलेंगी। जो एम्बियंस है गाड़ी के अंदर वो काफ़ी शानदार लेवल का आपको मिलता है। स्टीयरिंग व्हील के ऊपर आपको क्या मिलते हैं, थोड़ा सा ये देखिए यहाँ पर थोड़ा सा एक ग्रे फिनिश के अंदर लोगो आपको यहाँ पर चेंज देखने के लिए यहाँ पर मिलेगा। स्टीयरिंग व्हील के ऊपर क्या बटन है यहाँ पर आप देखिए सभी म्यूजिक सिस्टम के कंट्रोल्स आपको मिलते हैं। फ़ोन उठाने के, काटने के, जो म्यूजिक सिस्टम के रिलेटेड सभी कंट्रोल्स है वो आपको यहाँ पर मिलते हैं। इस तरफ आपको क्या मिलेगा, इस तरफ ये क्रूज़ कंट्रोल है सेट और रिसेट करने के लिए। एमआईडी जो आता है अंदर की तरफ उसको भी आप यहाँ से कंट्रोल कर सकते हो। गाड़ी के अंदर आपको टायर प्रेशर मॉनिटरिंग का भी सिस्टम दिया हुआ है, यहाँ से आप एमआईडी को कंट्रोल कर सकते हो। यहाँ पर आप देखिए टायर प्रेशर मॉनिटरिंग सिस्टम ये आपको दिखा रहा है। इस तरफ आरपीएम है, बीच में एमआईडी है और साइड में स्पीड वगैरह आपको ये दिखाएगा। अभी आइए एमआईडी के अंदर क्या फीचर्स है, यहाँ पर सेटिंग्स वगैरह आपको ये दिखाएगा, गाड़ी में कितना फ्यूल बचा है, इतने फ्यूल में कितने किलोमीटर तक कार चल सकती है, ट्रिप ए ट्रिप बी, और डिजिटल स्पीड भी आपको ये दिखाएगा। यहाँ पर अगर हम साइड में देखेंगे तो टायर प्रेशर माउंटिंग का भी सिस्टम इसमें ऐड किया हुआ है और सेटिंग्स है सभी, यहाँ पर डोर्स, लाइट्स, सर्विस इंटरवल के लैंग्वेज के रिलेटेड सभी सेटिंग्स वगैरह आपको यहाँ पर मिलेगी। म्यूजिक सिस्टम अगर आप देखेंगे एट इंच का टच स्क्रीन इंफोटेनमेंट सिस्टम है आपके पास में, Android Auto, Apple CarPlay, Bluetooth वगैरह सभी कनेक्टिविटी आपको इसमें मिल जाएगी। मीडिया के रिलेटेड सभी कंट्रोल से एफएम अगर आपको सुनना है तो यहाँ से सुन सकते हो। अगर हम इसमें चले जाए तो साउंड्स के रिलेटेड सेटिंग्स है। साउंड्स में आप पोजीशन वगैरह सेट कर सकते हैं, इक्वलाइज़र, गाइडेंस वगैरह, ये कुछ सभी कनेक्टिविटी है। डिस्प्ले में क्या है आपके पास में, डिस्प्ले में आप ब्राइटनेस को कम या ज़्यादा कर सकते हैं यहाँ से, ये कुछ इस प्रकार से। ब्लू लाइट स्क्रीन सेवर का भी फंक्शन है। और अगर आपको चाहिए कि यार मेरे को डिस्प्ले को ऑफ़ करना है तो आप कुछ इस प्रकार से कर सकते हैं। अगर आपको आँखों में कुछ चुभ रहा है ये रोशनी इसकी, तो आप इसे बंद भी करके रख सकते हो। बाकी सभी म्यूट, वॉल्यूम के रिलेटेड कंट्रोल्स वगैरह आपको मिलते हैं। नीचे आएंगे तो एसी के वेंट से हज़ार लाइट्स के कंट्रोल है। यहाँ पर आपको सभी एसी के रिलेटेड कंट्रोल्स मिलते हैं, ऑन या ऑफ करने के सभी कंट्रोल्स है। नीचे अगर आप आएंगे ना, यूएसबी टाइप सी का पोर्ट भी आपको यहाँ पर मिल जाएगा चार्ज करने के लिए। पहले ये नहीं आता था। यहाँ पर जो यूएसबी का पोर्ट है, फ़ोन को आप चार्ज कर सकते हैं, और यूएसबी का भी आपको पोर्ट मिलता है। तो ऐसे कुछ सभी फंक्शंस आपको इसके अंदर मिल जाएंगे। वायरलेस चार्जिंग का भी पैड आपके पास में है, वायरलेस फ़ोन को आप यहाँ पर चार्ज कर सकते हैं। EMT का भी ऑप्शन आपको मिल जाएगा, ये तो मैनुअल है इसका, 5 स्पीड EMT का भी ऑप्शन है ग्रैंड i10 के अंदर। यहाँ पर थोड़ी बहुत स्पेस आपको मिल जाती है। और पीछे के पैसेंजर्स के लिए एसी के वेंट तो पहले भी आते थे, अभी भी आते हैं। ये जो फिनिश है ना वेव्स की तरह काफ़ी ज़्यादा सही लगता है। यहाँ पर आपको थोड़ा बहुत कुछ मोबाइल वगैरह रखने के लिए भी स्पेस मिलती है। ग्लो बॉक्स है जिसमें कूलिंग का सिस्टम आपको यहाँ पर दिया हुआ है। एसी के अंदर इको कोटिंग टेक्नोलॉजी आपको मिलेगी, जिससे कि आपको फ्रेश मतलब हवा गाड़ी के अंदर मिलती है। ऊपर day night rear view mirror है, माइक्स के रिलेटेड सभी कंट्रोल्स है। ये कुछ पैसेंजर साइड वैनिटी है जिसमें मिरर भी आपको मिलेगा, और ये इसका ड्राइवर साइड वैनिटी है। बाकी आइए अभी ना मैं आपको इसका फ्रंट बोनेट यहाँ पर खोल के दिखाता हूँ। आपके पास में 1.2 लीटर पेट्रोल इंजन का ऑप्शन है। अभी बोनेट खोल के आपको बताते हैं। अभी आप देख सकते हैं 1.2 लीटर पेट्रोल इंजन। ये कुछ इंजन का कंपार्टमेंट है। बोनेट के ऊपर किसी भी प्रकार की इंसुलेशन यहाँ पर नहीं दी गई है। इंजन अपने आप में ही काफ़ी ज़्यादा रिफाइंड है। 3 सिलेंडर पेट्रोल इंजन है ये। अगर मैं इसमें पावर फिगर्स की बात करें, 83 PS की पावर आपको मिलती है पेट्रोल इंजन की, जिसमें माइलेज आपको मिलेगा 21 kmpl का। अगर आप इस गाड़ी को सीएनजी में लेते हैं, सीएनजी में आपको 28 kmpl का माइलेज मिलेगा। बेसिक वेरिएंट की जो इसकी प्राइसिंग रखी गई है 5,69,000 यहाँ पर रखी गई है। बाकी ग्रैंड i10 nios आपको ये कैसे लगी आप हमें ज़रूर नीचे कमेंट्स में बता सकते हैं। इसके जो नीचे के वेरिएंट आएंगे उसके रिव्यूज़ भी आपको जल्दी चैनल के ऊपर देखने के लिए मिलेंगे, तो मेक श्योर आप चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर प्रेस करके रखिएगा। बाकी वीडियो को अगर आपने अभी तक लाइक और शेयर नहीं किया तो लाइक और शेयर भी कर दीजिए, और चैनल को भी आप सब्सक्राइब कर सकते हैं। Thank you.